नमस्कार आप देख रहे हैं जी बीन 24 न्यूस आपके साथ मैं हुडाशी आईए खबरों की शुरुआत करें अंतराष्ट्य मातरी भाषा दिवस के अपसर पर मौला कक्चा की सुभारव मद्दे विद्याले के शिक्चक भी महतों के द्वारा चंदरपूरा प्रखंड के पपलो पंच्यात अंतरगत जुनौरी गौव में सुरुआत की इसके तरफ सरकार के सौ दिन योजना के तहट पहला दिन एवं दुतियावर के बच्चों को छेतरी भासा में निहा शांती पाठशाला के तहट अंग्रेजी भासा की शंपुन जानकरी दी गई साथ ही छेतरी भासा की भी जानकरी दी बच्चे अंग्रेजी भासा सीखने को लेकर टक्ता बनाया गया जिसके माद्यम से बच्चे पढ़कर पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं इस दौरान सिक्चक भी महतो की दौर बच्चों को कविता के माद्यम से योगा भी सिखाने का कारी किये और डफली बजा कर खोर्ठा बच्चे भासा में गीत के माद्यम से हिंदी वर्डमाला सिखाया गया बच्चे भी काफे उत्साह के साथ अध्यन कर रहे थे सिख्चक भी महतो का योगदान हमेशा बच्चों के परती लगा रहता है इन्होंने करोना के काल में जब भी विद्यालय बंध हो गये उस समय ब अंगल डांडा से बसे मलहार बच्चों को परिवार के बच्चों को कमला माता फारी चंद्रपूरा गरीब बच्चों को अपनी नीजी मद से कॉपी पैंसिल पेन आधी पाठे सामेगरी दे कर पाठे करने का कारे कर रहे हैं इहीं देन का है जो आज मलहार परिवार के बच बच्चे को अपनी मातरी भासा में सिछा देना है और ताकि बच्चे जो है सो समझ सके जहां माल्या फटा की बच्चा है नहीं बोलेंगे तो नहीं समझ पाएगा और उसी भासा को जब नहीं समझेंगे इसलिए आज बच्चों को जगाने के लिए आज हम पठा से भी कखा ख़गा पढ़ाएं देखें कितना अच्छा बच्चे मनोरंजन के साथ मैं पढ़ें और अभी केंदर सरकार की और योजना है कि सो दिन का सतत पढ़ना बच्चों का कार्जकरम है मोहला कच्छा लगा के त यहां पे कच्छा लगेगा और बच्चे लोगों को पढ़ाएं एक्ठो इंगलिस रिदिन का कार्जकरम चल रहा है निहार सांती पाट साल उसके तहद में भी बच्चों को जो थो आम स्का 대해서 होते हैं तो उनके लिए भी हमने जुह है सर चाठ बनाया है और तपीस तरह से बच्चे को आसे बच्चे कोई कर पाएंगे उसके लिए हमने भी चार्ट बनाया है और उसी चार्ट के आधार पर बच्चे लोगों को पलुएशनीय करके हम पढ़ाएंगे भी दरीब बच्चों को नीशूल पढ़ाते हैं और यह हमारे जुनोरी स्कूल के पसक्षेतर के बच्चे हैं वान्टू के बच्चे इन लोगों को भी हम जो है सो पढ़ाय का ताम वैसे इन पहले हम पढ़ा आ रहे थे और फिर इधर कौना खतम हो गया तो फिर उन लोगों क अब्डेट के लिए आप बने रहे हमारे साथ नमस्कार